नमस्कार साथियों, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, मैंने इस समय प्ले स्टोर में Google Classroom नाम की एक application को ओपन कर रखा है। दोस्तों, इस application का साइज़ मात्र चौदह एम बी है और इसके जो डाउनलोड्स 50 मिलियन प्लस हो चुके हैं। दोस्तों, ये गूगल की तरफ से application है और ये बहुत ही काम की application साबित हो सकती है अगर आप एक स्टूडेंट हैं या फिर आप एक Teacher हैं। अगर आप Teacher हैं तो आप इस पर एक आ, अपने क्लासेस की जो है LiveClasses क्रिएट कर सकते हैं और उन क्लासेस को Students ज्वाइन कर सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले चलिए हम इस application, application को इंस्टॉल करके आ, देख लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों देखिए, ये Google Classroom का application हमारे फ़ोन में इंस्टॉल हो चुका है और अब हम इसको ओपन बटन पर टैप करके इस application को ओपन कर लेंगे। दोस्तों सबसे पहले देखिए, application ओपन होते ही ये आ, सबसे पहले जो फ्रंट स्क्रीन हमारे सामने ओपन हुआ है, ये यहाँ पर Google Classroom का फ्रंट स्क्रीन है। यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड पे टैप करना है। यहाँ पर दोस्तों ऑलरेडी इस डिवाइस पे हमारे दो जीमेल के अकाउंट लॉगिन है। अगर आपके पास एक ही अकाउंट लॉगिन होगा तो एक ही अकाउंट आएगा। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले पहले अकाउंट को टिक करके ओके कर देता हूँ। तो अब दोस्तों देखिए, फाइनली जो Google Classroom का है जो इंटरफेस है, ब्लैंक इंटरफेस हमारे स्क्रीन पर सामने आ चुका है। और हम अगर हमने इसको एज ए Teacher यूज़ करना है तो हमको यहाँ पर राइट साइड में टॉप पे एक प्लस का आइकन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। तो दोस्तों सबसे पहला जो ऑप्शन ज्वाइन क्लास है ये Students के लिए है। अगर आप Teacher हैं तो आपके लिए वो नहीं है, वहाँ से आप Students जो है क्लासेस को ज्वाइन करेगा तो वो Students के लिए ऑप्शन दिया गया है। नीचे सेकेंड ऑप्शन क्रिएट क्लास का है जो आप Teacher के लिए है, तो इसको आपको टैप करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए, यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स पे कुछ डिटेल्स आपको दिखाई देगी, इसे आपको एक बार पढ़ जरूर लेना है। यहाँ पर दोस्तों G suite for education free registration provide किया जा रहा है। अगर आप एक कोचिंग इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूशन या कॉलेज, स्कूल कुछ भी हैं तो आपको अपने इंस्टीट्यूशन की डिटेल्स आप यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हो, जिससे उन क्लासेस में आपके इंस्टीट्यूशन की डिटेल भी दिखाई देगी जो स्टूडेंट भी देख पाएगा। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप नहीं भी उसको रजिस्टर करते हैं तो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों फाइनली हम इसको चेक बॉक्स को चेक कर चेक कर देते हैं और नीचे कंटिन्यू पर टैप कर देते हैं। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर क्लास क्रिएट करने का ऑप्शन दिख रहा है। तो आपको कौन सी क्लास क्रिएट करनी है, फॉर एग्जांपल मुझे टेंथ का क्लास क्रिएट करना है, टेंथ क्लास है और सेक्शन उसका कौन सा है, सेक्शन ए बी सी जो भी आपके वहाँ चलता हो उस हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। मैंने सेक्शन ए डाल दिया। अब यहाँ पर रूम नंबर पे रूम नंबर अलग अलग हैं तो आप रूम नंबर भी यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे मैंने रूम नंबर फॉर एग्जांपल 15 डाल देता हूँ। उसके बाद आपको सब्जेक्ट कौन सा बढ़ाना, सब्जेक्ट कौन सा इसमें बढ़ाना है, कौन से सब्जेक्ट की क्लास क्रिएट करने जा रहे हैं उसका नाम डाल देना है। फॉर एग्जांपल मैं इंग्लिश डाल देता हूँ।
और उसके बाद यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक कर देता हूँ। तो फाइनली दोस्तों जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे मेरी टेंथ ए की क्लास क्रिएट हो चुकी है और उस क्लास के नीचे देखिए बॉटम साइड में तो आपको राइट साइड में पीपल्स का ऑप्शन, पीपल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर पीपल ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर देखेंगे तो आपको टीचर्स, यहाँ से आपको टीचर्स को आप इनवाइट कर सकते हो, Students को इनवाइट कर सकते हो। अगर आप टीचर्स यहाँ के प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे तो नेम और ईमेल एड्रेस उनका डालेंगे, ईमेल आईडी डाल के उसको इन, उनको इनविटेशन भेज देंगे, जिससे उन टीचर को इनविटेशन पहुंच जाएगा और वो टीचर भी इस क्लास को ज्वाइन कर लेंगे। उसमें सिंपली एक क्लिकेबल लिंक होगा जिसको क्लिक करके वो ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ से एक क्लास में कई सारे आप टीचर को भी इनवाइट कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन दिया गया है वो स्टूडेंट को इनवाइट करने का ऑप्शन है। यहाँ पर आप प्लस आइकन पर क्लिक करके स्टूडेंट की ईमेल आईडी सबमिट करके स्टूडेंट को भी इनवाइट कर सकते हो। अगर आप स्टूडेंट को ईमेल आईडी आपके पास नहीं है, चूँकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हो सकते हैं आपके पास क्लास में, तो आप उनको ये नीचे कोड दिया गया है, एक ये ये कोड दिया गया है ऐड स्टूडेंट्स, तो ये कोड आप स्टूडेंट के साथ शेयर कर लेंगे, जिससे वो स्टूडेंट डायरेक्ट अपने अकाउंट से इस कोड के थ्रू ज्वाइनिंग कर लेंगे। तो एक तरीके से आपकी क्लास बन गई। और यहाँ से दोस्तों ये क्लास वर्क का एक ऑप्शन है नीचे, तो यहाँ से आप क्लास वर्क शेयर कर सकें। यहाँ पर आपको plus icon class work share करने के लिए यहाँ पर आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद ये यहाँ पर असाइनमेंट को क्वेश्चन, मटेरियल, टॉपिक जो भी है उस हिसाब से आप मैटर उन्हें भेज पाओगे। वो कई सारे फॉर्मेट में आप यहाँ पर मैटर भेज सकते हो, जैसे हमने बताया वीडियोज़, वीडियो भी हो सकते हैं, किसी वीडियो का लिंक भी हो सकता है, जेपीजी फॉर्मेट भी हो सकता है, डॉक्स, पीडीएफ, किसी भी तरीके की फाइल आप उन्हें इस पर सेंड कर पाएंगे। तो फाइनली दोस्तों ये क्लास थी। उसके बाद हम बैक जाते हैं। बैक आने पर देखिए ये एक, एक क्लास थी, एक क्लास थी। अगर चाहें तो आप दूसरी क्लास भी यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि आ, हमने इसको यहाँ पे फिर सेम प्रोसेस टिक किया, उसको टैप कंटिन्यू किया और यहाँ पर आप क्लास क्रिएट करने जा रहे हैं जैसे ट्वेल्थ की, ट्वेल्थ के सेक्शन बी की मैं क्लास क्रिएट कर रहा हूँ। रूम रूम नंबर ट्वेंटी फाइव डाल देता हूँ, सब्जेक्ट में डाल देता हूँ हिंदी, क्रिएट क्लास पे क्लिक कर दूँगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर भी हमारी जो ट्वेल्थ बी की क्लास क्रिएट हो चुकी है। आ, सेम उसी पैटर्न में यहाँ पर से आप नीचे से क्लास वर्क भी शेयर कर सकते हो, यहाँ से आप स्टूडेंट और टीचर को इनवाइट कर सकते हो। सेम वही प्रोसेस है। अगर इसके बाद वन टाइम बैक टैप करेंगे तो आपके पास ये जो है जो डैशबोर्ड है Google Classroom का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। डैशबोर्ड पे आपने जो दो क्लासेस बनाई थी वो दोनों क्लासेस आपको यहाँ पर दिख पाएंगी। यहाँ पर कितने Students ने ज्वाइन किया तो नंबर ऑफ द Students अभी ज़ीरो है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ द स्टूडेंट जैसे जैसे स्टूडेंट ज्वाइन करते जाएंगे वैसे वैसे ये नंबर बढ़ता जाएगा। तो आपको पता भी चलेगा कितने Students ने आपने आपकी क्लास को ज्वाइन करके रखा है।
तो दोस्तों ये तो टीचर का एक इंटरफेस था जो हमने देखा। तो अब हम यहाँ से एक अपना अकाउंट स्विच कर लेते हैं। दोस्तों अब मैं एक स्टूडेंट की तरह यूज़ करने के लिए मैंने अकाउंट अकाउंट स्विच कर लेता हूँ यहाँ से। तो मैंने एक अकाउंट स्विच कर लिया है। तो अब इस अकाउंट से दोस्तों मैं अपना स्टूडेंट का लॉगिन करके एक स्टूडेंट की तरह इस क्लास को ज्वाइन करके देखूँगा। तो यहाँ पर मैं अब प्लस के आइकन पे यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पर ज्वाइन क्लास पे क्लिक करना है। ज्वाइन क्लास पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लास कोड मांगेगा मुझसे। क्लास कोड मेरा है Y six G B A N Q, ये क्लास कोड मैंने डाला। उसके बाद यहाँ पर ज्वाइन बटन पे क्लिक कर दिया। तो दोस्तों देखिए मैंने फाइनली उस जो टेंथ ए की क्लास थी जो मैंने दूसरे अकाउंट से बनाई थी उस क्लास को मैंने यहाँ पर ज्वाइन कर लिया है। ज्वाइन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी क्लास वर्क होगा मुझे यहाँ पर दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर जो टीचर के अकाउंट में था यहाँ पर प्लस का आइकन था, वहाँ से असाइनमेंट और वर्क वगैरह शेयर करने का ऑप्शन था, जो कि मेरे पास स्टूडेंट के लॉगिन में वो अवेलेबल नहीं है। और अब यहाँ पर हम जब बैक बटन पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी हमने क्लासेस ज्वाइन कर रखी होंगी, अलग-अलग टीचर्स की जितनी भी क्लासेस ज्वाइन कर रखी होंगी, वो सारी क्लासेस यहाँ पर वन बाई वन सारी मेंशन रहेंगी। तो दोस्तों ये एक मेरा जो है स्टूडेंट का लॉगिन रहा। तो फाइनली दोस्तों हमने देखा कि किस तरीके से एक टीचर Google Classroom पे अपनी क्लास क्रिएट कर सकते हैं, उन क्लासेस में कैसे टीचर्स को इनवाइट कर सकते हैं, कैसे Students को इनवाइट कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों उम्मीद है कि video आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर ये video आपको पसंद आया तो अभी इस video को लाइक कर दें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आगे आने वाले इसी तरीके के वीडियोज़ आपको आसानी से मिलते रहें। So friends, thanks for watching, bye bye, take care.